हलो फ्रेंग्स वेलकम बैक टो अनदर वीडियो आप जापिरान क्यूब संगेटा आज मैं आप सबको सिखाने वाला हूँ कि कैसे एक 3x3 रुबिक्स क्यूब लास्ट लेयर वाल किया जाते हैं सो लेट्स बिगेइड सो गाइस वीडियो शुदू होने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि लास्ट लेट सौल करने में 4 सिचुएशन होते हैं पहले तो आपको यहाँ पर एक डॉट मिलेगा फिर आपको सी मिलेगा फिर आपको एक लाइन मिलेगी फिर लाइन के बाद आपको यलो प्लस मिल जाएगा सो सबसे बहले डॉट से शुरू करते हैं आपको यह 4 सिचुएशन में एक ही अलगरिधम यूस करनी है तो अलगरिधम आपको नीचे लिखी भी मिल जाएगी तो अलगरिधम है F, R, U, R', U', F' आपको यहाँ पर C मिल चुका है अब आपको C को लेफ्ट साइड रखके वाफस ही अलगरिधम यूस करना है अब आपको लाइन मिल जाती है अब आपको लाइन यहाँ पर ऐसे सीधी रखनी है ऐसे नहीं रखनी ऐसे रखनी है अब आपको वाफस ही अलगरिधम यूस करना है F, R, U, R', U', F' अब आपको यहाँ पर प्लस मिल जाता है तो हमारा यह step खतम हुआ तो गाइस अब आपका second step यह है कि आपको H piece मैच करना है दो जैसे यहाँ पर orange और red है तो ऐसे दो side के आपको H piece मैच करना है या फिर जैसे orange है और उसके opposite side blue है तो ऐसे दो color मैच करना है तो आपको दिखा देता हूँ जैसे यह green और orange दो color मैच हो गए तो आपको इसको green को right side रखके और orange को back side रखके आपको यह algorithm use करनी है आपको नीचे लिखी भी मिल जाएगी r u r prime u r u to r prime तो आपके सारे hps मैच हो जाएगे अब बढ़ते हैं कि इधर होता है और इधर होता है तो क्या करते हैं जैसे यह green और blue दोनों opposite side यह तो क्या करने का तो आपको इन दोनों को green को left side और blue को right side रखके वाफस वह algorithm use करने का r u r prime u r u to r prime अब आप देख सकते हमको दो कडर मिल गए अब इसको red को right side और green को back side रखके वाफस वह algorithm use करने का r u r prime u r u to r prime अब आपके सारे hps मैच हो गए है सो गाइस अब बढ़ते next step की और अब आपको यहां पर कॉन पीस solve करना है जैसे आपको कोई भी जैसे यहां पर green और orange यहां पर green और orange यह पीस इधर आएगा और यहां पर red और green है तो वह पीस इधर आएगा तो इसको कैसे solve करने का तो पहले तो हम इसे देखते हैं तो यह fix place पे है कि यह rotate होके सही जगे आ सकते हैं और orange और blue है तो अगर यह twist कर देगे इसे तो यह इधर आ जाएगा तो उसके लिए algorithm है वह आपको नीचे लिखी मिल जाएगी इसलिए simple algorithm है r prime d prime r d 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 so guys यह piece हमारा आ चुका है अब इसकी बार ही है r prime d prime r d r prime r d तो हमारा यह piece इधर आ चुका है अब आपको यह three corner piece match करने है तो जो solve हो गया है उससे right side रखके यह algorithm use करो u r u prime l u r prime u prime l prime अब आप देख सकते हैं कि हमारे यह सारे corner piece twist हो सकते हैं जैसे twist होके इधर आ सकते हैं यह twist होके इधर आ सकते हैं अब बात आती है कि यह जब yellow तो right side है तो आप इसको r prime d prime rd r prime d prime rd से करोगे तो यह दो step में उपर आ जाएगा जैसे यह भी right side है तो r prime d prime rd r prime d prime rd तो यह दो बावी algorithm repeat करेगे तो उपर आ जाएगा यह भी right side है r prime d prime rd r prime d prime rd तो इस तरीके से आपका पूरा 3 by 3 last layer solve हो जाएगा so guys अब यह situation आ सकता है कि जब आपका yellow corner piece front side face कर रहा है तो आपको r prime d prime rd 4 times repeat करना परेगा जैसे यह front side face कर रहा है तो मैं इसको 4 बार repeat करूगा तो होगा r prime d prime rd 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 तो यह हमारा उपर आ जाएगा जैसे यह है तो इसको हम 4 बार करेगे तो यह उपर आ जाएगा r prime d prime rd r prime d prime rd r prime d prime rd तो यह उपर आ गया वैसे इसके साथ करना है सो गाइज हमारा पूरा 3 by 3 rubik's cube last layer salt हो चुक है अगर आपको कोई भी doubt हो या कोई भी confusion हो तो आप मुझे नीचे comment section में बता सकते हैं और अभी ता आपने मैं चैनल को subscribe नहीं किया रहा होगा तो प्लीज भी जाके subscribe करो और मेरे सारे वीडियो को like करना, share करना बिलकुल मत भूलना Do like, share and subscribe my channel and I will see a new video. Bye!